Hi friends, welcome back to my channel. तो हमारी चालू चतुर चालाक जो चालू अपी हैं उनका व्लॉग आ गया है। तो चलिए जल्दी जल्दी करते हैं उनके व्लॉग का रिव्यू। तो स्टार्टिंग में वो दिखाती हैं वो जा रही हैं मेले में, और जब सनी से वो कहते हुए नज़र आती हैं कि तुम मेले में नहीं जा रहे हो, मुझे अच्छा नहीं लग रहा और तुम ये सही नहीं कर रहे हो। और उसके बाद वो जाती हैं मेले में, मेले में पहुंच जाती हैं और वहाँ पर बच्चों के साथ पहले बच्चों वाले झूले में बैठ के इंजॉय करती हैं। और उसके बाद जो वो इतना उछल रही थी और खुश हो रही थी किस झूले के नाम से, जो कि था ब्रेक डांस झूला, बार बार आपने नाम सुना होगा। और फिर बैठ जाती है फाइनली अपने पसंदीदा उस झूले में। और वहाँ से मेले से दो चार चीज़ें जो बच्चे साथ में थे उनको चीज़ें दिखा दे दिला देती हैं। अब कंटेंट भी तो शूट करना है ना, इसीलिए तो मेले में गई थी, इसलिए तो मेले की छोटी छोटी जो शॉप है वहाँ पे वो जो टॉयज़ थे वो सब दिखा रही थी, फिर उनको वो बच्चों को दिलवा भी दिया। और फाइनली फिर आ जाती हैं अपने घर और मेहंदी लगवाने के लिए बैठ जाती हैं। और मैडम तो हमारी महारानी है भाई, वो कोई काम क्यों करेंगी। और फिर लगी होगी भूख तो फिर शहर से बनवा लेती हैं मैगी। और उस बच्ची ने मैगी बनाई जो देखने में तो बहुत अच्छी लग रही थी, लेकिन शायद उससे वो चिलीज़ जो है ज़्यादा हो गई थी। तो कह रहे हैं बहुत ही झन्नाटेदार बनी हुई है और बहुत ही जहर बनी हुई है। उनको खाकर कहती हैं हाँ अच्छी है लेकिन तीखी है बहुत ज़्यादा। और उसके बाद हमारे फ़नी भाई जो है बहुत सारे काम करते हुए नज़र आते हैं, जो कि आजकल वो भी व्लॉगिंग में पूरा पार्टिसिपेट करते हैं अपने फ़ोन से, जो भी वो क्लिपिंग शूट करते हैं, क्योंकि मैडम हमारी कहीं और बिज़ी होती हैं तो उनको क्लिपिंग बराबर की चाहिए। वो कहती हैं कि तुम जो है शूट नहीं करते हो, तुम मौके निकाल देते हो, तो वही वो मौका ना छोड़ते हुए जो भी वो काम कर रहे थे घर में, लाइट के, डेकोरेशन के, झंडा लगाने के, वो सब शूट कर लेते हैं। और वहीं वो बता देते हैं कि वही उसको वो मेहंदी लगाने के बाद टाइम नहीं मिलेगा तो मैं उसकी हेल्प कर देता हूँ। पॉइंट टू बी नोटेड, वो कहते हैं मैं हेल्प कर देता हूँ, और हेल्प करने के तौर पर उन्होंने सारी लाइटिंग लगा देती है। और फिर वो जब मैडम मेहंदी लगवा कर नीचे से आती हैं, ओ भाई कितनी तारीफ़ करती हैं और कितनी खुश हो जाती हैं, जैसे उन्होंने मील के पत्थर तोड़ दी हों। सिर्फ एक लाइटिंग ही तो लगाई है जिसको सिर्फ हैंग करना होता है, और कहती है कि कितना अच्छा मुझे सरप्राइज़ दिया। वो हेल्प कहते हैं और ये सरप्राइज़ कहती हैं। अरे आपस में बात तो कर लिया करो कि बोलना क्या है एक्चुअली पब्लिक को। और फिर दूसरी बात, इतनी तारीफ़ करने की क्या बात है, घर के मर्दों के यही तो काम होते हैं। और ये तो वैसे भी इकलौते बेटे हैं, अब इस उम्र में पापा थोड़ी ना सारे काम करेंगे, घर के बाहर के, झंडा लगाना, डेकोरेशन करना, लाइटिंग लगाना, या तुम्हारी जो है फरमाइशें पूरी करना कि अब इमली लाओ, अब गुड़ लाओ, अब मटन लाओ, अब ये लाओ, अब वो लाओ, जो तुम बाज़ार के चक्कर लगवाती रहती हो, वो बेचारा बाज़ार ही घूमता रहता है। तो भाई वो नहीं करेगा तो फिर एक बात बताओ फिर और कौन करेगा। तो उसमें इतनी भर भर के तारीफ़ करने वाली कौन सी बड़ी बात है। या हाँ ये भी तो हो सकता है ना, आपने तो काम करने की आदत ही नहीं है, ना आपको है ना उनको है, तो आपने देखा फिर वो इतने काम कर रहे हैं तो वो भाई बहुत मेहनत के काम है, फिर तो आपको तारीफ़ करनी ही बनती है। उसके बाद कहती हैं कि चलो मैं मेहंदी धोकर मेहर और मैं बना लेती हूँ, क्योंकि मुझे न्याज के लिए बनानी है खीर, और दूध पैकेट फाड़ के खीर बना लेती हूँ। और फिर जब तक वो सो कर जाग कर आ जाते हैं हमारे फ़नी भाई और कहते हैं ओ मेरे बच्चे ने कितनी मेहनत की है, वाह एक खीर बनाने में इतनी मेहनत, मेहंदी लगवा के बैठने में इतनी मेहनत, वाह। और फिर लगाते हैं वो लाइटिंग, जिस लाइटिंग की वजह से लोगों ने ये कहा, जो बहुत सारे नॉन मुस्लिम इनके सब्सक्राइबर्स हैं, ये हमारे भाई बहन हैं, तो वो ये कह रहे हैं कि ये तो बिल्कुल दिवाली की तरह से सेलिब्रेट कर रहे हैं। क्यों एग्जैक्टली? क्योंकि लाइटिंग लगाना, इस तरह के पटाखे जलाना और ये सब करना, ढोल ताशे बजाना, इस तरह से ये सब दिवाली पे ही होता है। क्योंकि ये वैसे ये जो लाइटिंग करना अच्छी बात है, मीठा बनाना अच्छी बात है, इबादत करनी चाहिए इस सब चीज़ों के लिए, न्याज करना चाहिए बहुत सारी चीज़ों के लिए, दान देना चाहिए और चैरिटी करनी चाहिए और मोस्टली इबादत करनी चाहिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा पढ़कर उनके नाम का बख्शा जाए। पटाखे जलाना तो वैसे भी शिर्क बताते हैं। उसके बाद मैडम हमारी कहती हैं कि इलायची नहीं है, इलायची पाउडर नहीं है, तो चलो इलायची को पीस लेते हैं और हाँ चलो पीस के देखते हैं पिसता है कि नहीं पिसता है। अरे भाई क्या है हो तुम, कब बड़ी होगी, इतनी बत्तीस साल की हो गई हो। अगर तुम ग्राइंडर जार में इलायची डालोगे और उसको ग्राइंड करोगे तो डेफिनेटली वो ग्राइंड ही होगी, तो उसमें बड़ी बात क्या है, सरप्राइज़ वाली बात क्या है। और उसके बाद खीर रख देते हैं, साथ साथ ही जो है वो चटनी भी बन जाती है और कहती हैं कि चटनी बन गई है और माशाल्लाह चटनी बहुत ही अच्छी बनी है। ये तो आप कह रहे हो ना, हमें क्या पता अच्छी बनी है कि बुरी बनी है। आज तक कभी भी किसी भी व्लॉग में किसी ने भी आपकी बनाई हुई चीज़ की ऐसे कहा है, सही तरीके से जो भी रिव्यू दिए जाते हैं वो दिए गए हैं, हमेशा अच्छी और बढ़िया करके तारीफ़ ही की जाती है, वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। बारी बारी से ड्यूटी लगी हुई है दोनों की, एक सो जाता है तो एक व्लॉग शूट कर लेता है और दूसरा सो जाता है तो पहला व्लॉग शूट कर लेता है। तो अब हमारे जो है मैडम के सोने की बारी आ गई थी, तो हमारे फ़नी भाई उठ गए हैं कैमरा लेकर और वो चले कि सबा सो रही है, तो हमने सोचा उसकी नींद पूरी हो जाएगी जब तक हम दाल पीस कर रख देते हैं, लेकिन दाल दिखाई नहीं थी। दाल का भी उन्होंने इतना बड़ा पचका किया, वो अभी अगले सीन में दिखाते हैं नींद पूरी हो गई तो वो दाल को कहती है दाल काली कैसे हो गई। दाल काली इसलिए हो गई क्योंकि दाल काली ही थी, तुमने भिगोई ही गलत दाल। और उस पर लपेटते हुए बात को हमारे फनी भाई कहते हैं कि दाल की जो पॉलिश थी ना उसकी वजह से इसका पानी छूट गया है। भाई साहब ऐसे कौन सी दुनिया में जी रहे हैं जो आपको ये नहीं पता कि अगर काली दाल भिगोगे तो उसका रंग सांवला ही होगा और सफ़ेद दाल भिगोगे तो उसका कलर सफ़ेद होगा, और अगर आप दही बड़ों के लिए काली दाल भिगोगे तो वो सफ़ेद कैसे हो जाएगी। और हमारी चालू मैडम किचन में काम करें और कोई भी काम ना बिगाड़ें, ऐसा कोई दिन ही आज तक नहीं निकला। और साथ ही साथ इधर दही बड़े बना रही होती हैं और जो साथ में दही रखी होती है उसका मुंह खुला हुआ था और पूरी किचन में दही बखेर देती हैं। कहती है ये देखो ये क्या हो गया, और नीचे से फर्श पे बैठकर उस दही को साफ़ कर रही होती हैं। और उसके बाद बता दिखाते हैं कि मैडम हमारी जो है दही बड़े बना रही हैं और हाइजीन नाम की तो इन्होंने चीज़ शायद जानती ही नहीं है। मतलब लोग जो बड़े बनाते हैं या हम भी सब बड़े बनाते हैं तो आपने देखा होगा एक कटोरे में किसी बर्तन में पानी ले लो, उसमें अपनी फिंगर को डिप करो और इस तरह से उठा उठा के थोड़े थोड़े से उससे शेप भी अच्छी आती है और आपके हाथों से जो दाल होती है क्योंकि वो चिपकती है वो आसानी से छूट भी जाती है। लेकिन मैडम ने पूरे हाथ साने हुए थे और पूरे हाथों से इस तरह से वो बना रही थी, मतलब हाइजीन नाम की चीज़ है ही नहीं, सीखा ही नहीं है लाइफ में। और उसके बाद दिखाते हैं अगले सीन में कि जुलूस निकल रहा है, तो जुलूस को जो है उसको बनाते बनाते जो भी कुछ बना रही थी उसको छोड़ के जुलूस देखने के लिए चल देती हैं, जिससे कि दिख भी रहा था कि कैमरा इधर उधर मतलब बहुत तेज़ी से चल रही होंगी। तो आगे इनकी अम्मा और आगे वो रुखसाना बाजी जाते हुए दिखाई दे रही हैं, तो वो पीछे से शूट करती हुई आ रही होंगी डेफिनेटली। और उसके बाद वापस से किचन में आ जाती हैं जुलूस देखकर।
और किस कंडीशन में ये घर से बाहर जाती हैं आप देख सकते हैं, जो कि ये खुद बता रही हैं। उसमें लॉन्ग सी टी शर्ट पहनने की है, अजीब सा दुपट्टा ओढ़ रखा है, उसी के साथ का शायद वो स्कर्ट या पता नहीं प्लाजो पहनने का था, जो दही गिरने की वजह से सन भी गया था। और मर्दों वाली चप्पल पहनकर, यानी कि फ़नी की चप्पल पहन के, जो कि दिखा भी रही थी, ओ मैं सनी तुम्हारी चप्पल पहनकर चली गई। और ये तो उनकी आदत है, ये तो इनकी मतलब क्या कहें बस इनको। और भाई किचन में काम करें और कोई भी पचका ना करे, कोई भी काम ना बिगाड़े, ऐसे तो कोई दिन ही नहीं निकला। और वो तो उनका जन्म सिद्ध अधिकार है काम को बिगाड़ना। शायद ये काम को बिगाड़ने के लिए ही पैदा हुई है, ये सीखती ही काम को बिगाड़ना है, काम को बनाना नहीं सीखती। उसके बाद अगले सीन में ब्लेम करती हुई दिखाती हैं, देखो रुखसाना बाजी ने क्या कर दिया। मतलब वो हो सकता है जिंजर गार्लिक पेस्ट या ऑनियन पेस्ट वगैरह जो इनको मटन में डालना था वो पीस रही हूँ, वो सारे में वहाँ पर फैल गया। तो काम भाई तुमसे बिगड़े तो काम, और किसी और से बिगड़े तो वो कुछ नहीं, वो तो अच्छे अच्छे किसी से भी हो सकता है, लेकिन सारा ब्लेम डालना इनको आदत है। खुद ने तो अच्छी खासी दही रखी हुई दही को भी <laughs> गिरा दिया, जबकि दही से कोई लेना देना नहीं था। और उसके बाद कहती हैं वही ये वड़े से मेरा मन बिल्कुल ख़राब हो गया, देखो कैसे काले हो गए हैं, ये ऐसे हो गए हैं। अरे भाई उड़द की दाल भिगोगी, और यहाँ भी ब्लेम। ऐसा होगा कि काम बिगाड़े और ब्लेम ना डाले किसी पे भी। तो इस बार नंबर आ गया इनकी सासू माँ का, तो नाम लगा दिया अपनी अम्मा का। अम्मा ने कहा था कि काली दाल जो है ना उसको गलाने के लिए रख देना, कि तुम तुम्हें इतना नहीं पता कि सफ़ेद दाल होती है या उड़द की दाल छिलके वाली दाल होती है, कौन सी दाल होती है जिसको भिगोया जाता है, जिसके बड़े बड़े। अरे नहीं पता था तो अपनी कॉल करके अपनी अम्मा से पता कर लेती, कॉल करके नहीं तो अपनी जो है बेटी खाला से पता कर लेती, वो तो बहुत अच्छे दही बड़े बनाते हैं आपके अकॉर्डिंग, तो कम से कम नहीं मालूम था तो पता कर लेती, या फिर अपनी सास से ही पूछ लिया होता अम्मी कौन सी वाली दाल भिगोऊँ। लेकिन नहीं, बिना पूछे आपने जो है उन्होंने पता नहीं बेध्यानी में कह दिया, या शायद तुम ब्लेम लगा रहे हो कि काली दाल भिगोने के लिए। काली दाल कभी नहीं बनती है उड़द की, जो धुली हुई दाल होती है, जो छिलका उतरी हुई दाल होती है, वो भिगोई जाती है, जिसमें एक चौथाई हिस्सा मूंग की दाल का डाला जाता है, जिससे कि हमारे जो वड़े हैं वो सॉफ्ट बने। अगले ही पल कहती हैं कि चलो हम मटन बनाने के लिए रख देते हैं, और फाइनली फिर कैप्शन आ जाता है बहुत बुरा हुआ। और वो बहुत बुरा क्या हुआ कि सारा मटन इन्होंने जला दिया, और वो इतनी बुरी तरह से उसमें भट्टे लगा दिए कि वो उसमें ऊपर से उतारने लायक भी या कुछ भी उसमें से नहीं बचा था कि खाने लायक हो। जब वो इतनी बुरी तरह से जला हुआ था तो उसमें कुछ भी नहीं इस तरह से बचा कि जिसको आप बचाया जा सके। और फिर आ जाती है रुखसाना बाजी, तो उनसे कहती है सारा मटन जल गया। एग्जैक्टली उन्होंने जो बोला वो बिल्कुल सही बोला कि आपने पानी कम रखा होगा। तो नहीं, यहाँ पे किसको ब्लेम कर दिया गया, कुकर को। कुकर तो आपका नया साफ दिख रहा है, तो उसमें तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि सीटी का, अगर सीटी नहीं आई है तो आपको खोल कर चेक कर लेना चाहिए ना, सीटी क्यों नहीं आ रही है। पर आपकी तो आदत है खाना बनाना और खाना बनाते बनाते कहीं और चले जाना, क्योंकि आपका माइंड जो है वो डाइवर्टेड है, एक जगह टिकता ही कहाँ है आपका दिमाग। और फिर हमारे फ़नी भाई कहते हुए नजर आते हैं कोई बात नहीं, जल गया हो तो कोई बात नहीं, तुम्हारी थोड़ी ना गलती है उसमें, तुमने थोड़ी ना कुछ किया है, कोई बात नहीं मैं दूसरा ले आऊँगा। हाँ भाई आपको किस चीज़ की परवाह है, आपको पता है वैसे मटन का क्या रेट है, मटन कितने का आता है, लेकिन आपको उससे क्या मतलब, अनलिमिटेड पैसा, अनलिमिटेड वेस्टेज, फिर चाहे वो केक की हो, फिर चाहे वो एक्स्ट्रा तेल डालने की हो, फिर चाहे वो मटन जला कर दोबारा से मटन मंगा के बनाने की हो। अरे कभी ये तो देखो ज़रा, जब खाना बनाया जाता है तो वहाँ से हिला भी नहीं जाता है। अगर किसी को किसी के मन से बनाया जाता है ना कि मुझे किसी को खुश करने के लिए या मैं अपने मन से बना रही हूँ, तो इतनी शिद्दत से खाना बनाया जाता है कि छोड़ा भी नहीं जाता और वहाँ पे सीटी का हर चीज़ का ख्याल रखा जाता है। पर हमारी मैडम को किस चीज़ की परवाह, कोई बात नहीं, जल जाएगा, कोई कहने सुनने वाला तो है नहीं। इन लॉज बेचारे बहुत शरीफ मिल गए हैं और फ़नी तो किसी चीज़ को गलत को गलत और सही को सही कहना शायद भूल ही गया अपने निकाह के बाद। और उसके बाद अगले सीन में दिखाते हैं कि देखो फाइनली मैंने मेहनत करके एक बार फिर से बना ही लिया। अब पता नहीं आपने बनाया है या फिर से रुखसाना बाजी ने बनाया है, अब ये तो दिखाया नहीं ना आपने दोबारा से बनाते हुए कि खाना बहुत अच्छा बन गया है, दही बड़े बहुत अच्छे बन गए हैं, जिनकी बहुत तारीफ़ करी और मेरा मन खुश हो गया और मेरी मेहनत वसूल हो गई। ये आप अपने मुँह से ही तो कहती हो, दिखाते तो कभी भी नहीं हो। जब वो तारीफ़ करती हैं, कहती हैं कि हाँ बहुत अच्छा बना है, बहुत अच्छा बना है, बेचारे लोग क्या कहेंगे कैमरे के सामने, आपको ये कहेंगे कि अच्छा नहीं बना, उनको भी पता है ना कि क्या कहना है और क्या नहीं कहना है। और रही बात फ़नी भाई की, फ़नी तो गलत को गलत और सही को सही कहता ही नहीं है। और अगर वो गलत को एक बार भी उसने गलत कह दिया तो फिर पेटीएम करो, वो नहीं हो पाएगा ना। और उसके बाद जाते हैं अम्मा के पास और फाइनली वो टाइम आता है जिसके लिए हमने ये व्लॉग बनाया था। अम्मा के पास जाते हैं, वहाँ पे कहती हैं अम्मा तुमने मुझे कोल्ड ड्रिंक नहीं पिलाई, फ़नी को कोल्ड ड्रिंक पिलाई है। तो वो कहती है तुम्हें तो चाय पिलाई है ना। और उसके बाद जब वहाँ से रुखसती लेती हैं तो अम्मा जो है वो फूट फूट कर रोती हैं। क्यों रोती हैं? अब आप ये देखिए, इस एक व्लॉग में तीन बार अम्मा के पास गई हैं, पिछले व्लॉग में दो बार अम्मा के पास गई हैं। यानी कि जब से ये मोदाहा आई हैं, जब से अम्मा को हर व्लॉग में कई कई बार दिखा रही हैं, तो वो जो प्यार है, वो जो उनका जो वापस से उनको सब चीज़ मिल गया है, जिस चीज़ के लिए वो पिछले कई महीनों से तरस रही थी या फिर उनको इस बुरी तरह से नेगलेक्टेड कर दिया गया था कि उनका नाम भी कोई लेना नहीं चाह रहा था या उनको बुरी तरह से अवॉइड करके रखा हुआ था, वो सब सब जब पुरानी सारी चीज़ें उनको मिल रही थी तो वो अंदर से उमड़ कर उनका जो प्यार था या फिर उनकी जो गिल्टी थी वो बाहर निकल कर आ रही थी, जो चीज़ें उन जिन चीज़ों से वो तरस रही थी। और यही रीज़न था अम्मा का इतना फूट फूट कर रोने का। नहीं तो आप बताओ ऐसी तो कोई बात हुई नहीं थी ना उस टाइम पे जब अम्मा को रोना पड़े, जहाँ वो चुप कराती हुई नजर आए, अरे अम्मा ऐसी क्या बात हो गई। और ना ही वो अम्मा को छोड़ कर जा रही थी, ना ही वो मुंबई जा रही थी, क्योंकि इस बार तो वो अम्मा को साथ लेकर जाएंगी, जो कि जिस पर्पज़ से ये यहाँ पर आई थी, जिस पर्पज़ से भाई ने यहाँ पर इनको भेजा है। अदरवाइज़ तो हमारे फ़नी भाई ही अकेले आने वाले ईद मिलादुल नबी के लिए। अब आप कहेंगे ये मैडम क्यों आई, वो तो फ़नी के साथ भी आ सकती थी। यस, बिल्कुल सही सवाल। वो इसलिए आई है क्योंकि उनको अच्छी तरीके से समझाया बुझाया गया है कि बिल्कुल पूरी तरह से तैयार करके लेकर आना, क्योंकि हर व्लॉग में अम्मा नज़र आएंगी और फिर भी अम्मा कोई ऐसी बात ना बोल दे, तो इस तरीके से उनको पट्टी पढ़ा के समझा के लेके आना कि वो कोई भी पोल ना खोल दे, जैसे उन्होंने इससे पहले भी एक बार पोल खोल दी थी जिसका खामियाजा अम्मा को आज तक भी भुगतना पड़ रहा था। और उसके बाद आ जाती हैं अपने घर और वहाँ रेडी होकर ये दिखाते हैं कि हम तो रेडी हैं। और कितनी प्यारी लग रही थी वो सहर बच्ची जब वो ड्रेसअप होकर आई थी तो बहुत ही प्यारी लग रही थी। उसके साथ वो खुद भी तैयार होती हैं और तैयार होने के बाद जाती हैं डेकोरेशन देखने के लिए, जो कि फ़नी ने उनको प्रॉमिस किया था कि मैं तुम्हें यहाँ के मोहल्ले की डेकोरेशन दिखाऊंगा। और उससे पहले वो दिखाते हैं कि हमें जाना है बाजी के घर, तो बाजी के घर जहाँ वहाँ बच्चे हैं तो हम उनके लिए ले लेते हैं चॉकलेट। तो चलो भाई इतनी सेंस तो आई इन लोगों के लिए कि कहीं बच्चों वाले घर में अगर जा रहे हैं तो उनके लिए कुछ भी चॉकलेट या कोई भी ऐसी चीज़ ले लो जो बच्चे पसंद करते हैं। एटलीस्ट इतनी सेंस तो आई इन लोगों में।
और वहाँ डेकोरेशन वगैरह सब देखकर बाजी के घर दे मिल मिलाकर फिर आ जाते हैं ये वापस। और वापस आने के बाद जो है आजकल तो ओपनिंग और एंडिंग हमारे फ़नी भाई लेते हैं, तो वो एंडिंग लेते हैं और उसके बाद जो है एक बहुत ही खूबसूरत सी एक नज़्म गाते हैं जो वाकई बहुत ही अच्छी थी। देखिए जो चीज़ अच्छी होगी और अच्छी लगेगी डेफिनेटली मैं अप्रिशिएट करूँगी। तो यहाँ इनकी जो वॉइस थी वो भी बहुत अच्छी थी और वो जो नज़्म इन्होंने गाई थी वो भी बहुत ही खूबसूरत तरीके से इन्होंने गाई थी। तो ये बहुत ही मुझे अच्छा लगा देखकर। तो ये था हमारी डब्बा मैडम का व्लॉग जिसमें जो अम्मा बहुत फूट फूट के रोती हुई नज़र आई, तो जो हमने यहाँ पे उसको डिटेल में बताया है। और आपको क्या लगता है अच्छा या बुरा जैसा भी हो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट्स पढ़कर मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो subscribe जरूर कीजिएगा। मिलती हुई एक और video के साथ, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।